Hello everyone, Civilstap Himachal के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो लास्ट क्लास में हमने Mensuration चैप्टर शुरू किया था, जिसके मैंने कुछ क्वेश्चंस आपके साथ डिस्कस किए थे और एक क्वेश्चन आपको होमवर्क दिया था। तो आज की जो क्लास होगी वो उसी क्लास को ही हम कंटिन्यू करेंगे, यानी कि आज की क्लास में भी हम Mensuration 2D और 3D के एमसीक्यूज डिस्कस करेंगे और जो लास्ट में आपको क्वेश्चंस दिया था आपका होमवर्क, वो भी आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की क्लास। तो ये हमारा टाइम टेबल है, वीकली टाइम टेबल, जो हम इस तरीके से हमारे यूट्यूब चैनल पे फ्री क्लासेस कंडक्ट करवाते हैं ताकि आपकी जो प्रेपरेशन है उस पर उसको थोड़ा सा वैल्यूएट कर सके। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे अगर हम देखें तो रात को 9 बजे हमारी डेली क्लासेस होती हैं मैथ, इंग्लिश और रीजनिंग की ऑल्टरनेट डेज के ऊपर। तो आज की जो क्लास है वो मैथ की रहने वाली है, Mensuration 2D हमारा चैप्टर होगा जो हमने लास्ट क्लास में भी शुरू किया था। तो इसमें जो लास्ट क्वेश्चन मैंने आपको दिया था करने के लिए, that is question number 8। तो ये रहा आपकी स्क्रीन के ऊपर। इसमें क्या लिखा हुआ है कि a room 24 centimetre long and 32 centimetre broad is to be paved with equal number of tiles. Find the number of largest tile required so that the tiles exactly fit. कि हमारे पास एक रूम है 24 सेंटीमीटर इंटू 30, 32 सेंटीमीटर ब्रॉड, तो उसको उसमें हमने क्या करना है, टाइल्स को लगाना है। तो आपसे पूछा गया find the number of largest tiles. तो जब भी बात हो लार्जेस्ट टाइल्स की तो वहां पे हमेशा यूज किया जाता है एचसीएफ का, ठीक है जी। और ये जो टाइल्स होंगी वो क्या होंगी, स्क्वायर टाइल्स होंगी, वो होंगी स्क्वायर टाइल्स। तो यहाँ पे लिखना चाहिए था वैसे find the number of largest square tiles, ठीक है, to be that, so that the tiles exactly fit. Exactly fit का मीनिंग क्या है कि कुछ भी पेंडिंग नहीं बचनी चाहिए टाइल्स, ठीक है। तो जब भी नंबर्स निकालने होते हैं बच्चे, जब भी नंबर्स निकालने होते हैं तो इस केस में हम हमेशा क्या डिस्कस करते हैं कि जब भी नंबर ऑफ टाइल्स निकालनी हो तो हम देखते हैं एक तो total area divide by area of each tile, area of each tile. अब टोटल एरिया तो हमको पता है जी कि टोटल एरिया कितना होगा, लेंथ इंटू ब्रेड्थ, क्योंकि हमारे पास ये जो रूम है ये रेक्टेंगुलर रूम है जिसकी लेंथ और ब्रेड्थ है, तो एरिया क्या होगा 24 इंटू 32। अब डिवाइड अगर हम करेंगे एरिया ऑफ ईच टाइल, तो ईच टाइल की अगर मैं बात करूं तो एक टाइल का एरिया कैसे निकलेगा, ध्यान से समझना। जब भी कभी लार्जेस्ट टाइल आपसे पूछी गई हो और एग्जैक्टली फिट की बात करी गई हो तो जो भी आपके पास डायमेंशंस होंगे जैसे 24 एंड 32 लेंथ एंड ब्रेड्थ, आप इसका क्या निकालोगे, एचसीएफ निकालोगे। और एचसीएफ क्या होता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। एचसीएफ क्या होता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। और एचसीएफ एक्चुअल में निकालते कैसे, अगर छोटे नंबर आपके पास आ जाए तो आपने ये चेक करना है कि ऐसा कौन सा नंबर है जो इन दोनों को डिवाइड कर सकता है, ऐसा कौन सा highest number that can be divide both of the numbers. जैसे हमें पता है कि बेटा एट इंटू थ्री होता है 24, एट इंटू फोर होता है थर्टी, थर्टी टू।
तो एट एक ऐसा सबसे बड़ा नंबर है जो दोनों नंबर्स को कैंसिल आउट कर सकता है ना। तो एट क्या होगा हमारे पास, एचसीएफ आ जाएगा यहाँ पे। तो जो टाइल होगी उसके डायमेंशन क्या होंगे, एट इंटू एट। मतलब इस तरीके से टाइल लगाएँगे हम, जो जिसकी लेंथ और ब्रेड्थ दोनों क्या होंगी, एट और एट होंगी। तो आंसर क्या रहेगा नंबर ऑफ टाइल्स का, area 24 into thirty two divide by area of tile, that is eight into eight. Square tile है तो एरिया क्या होगा, एट का स्क्वायर होगा। तो eight into three and eight into four, answer आ जाएगा आपका ट्वेल्व टाइल्स। इस क्वेश्चन का आंसर क्या आ जाएगा हमारे पास, ट्वेल्व टाइल्स। तो I hope पहला क्वेश्चन आप सभी को अच्छे से समझ आ गया होगा, जो लास्ट क्लास में आपको मैंने होमवर्क भी दिया था, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर है। ये क्वेश्चन भी Mensuration 2D का है। इसमें क्या लिखा हुआ है कि rectangular, rectangular field has its length and breadth in the ratio three ratio two. A man riding bicycle complete, completes one lap of this field along with the perimeter at the speed of 12 kilometer per hour in 1.5 minute. ठीक है, इन 1.5 मिनट्स। ठीक है, then what is the area of field, आपसे पूछा गया है कि एरिया क्या रहा होगा फील्ड का। ठीक है जी, तो ये हमारे पास कुछ क्वेश्चन है, इसको सॉल्व कैसे करना है ध्यान से समझना आप सभी ने। कि मान लो ये कोई फील्ड है जिसकी लेंथ और ब्रेड्थ का रेशियो क्या है, थ्री रेशियो टू है। यहाँ पे थ्री मान लिया, यहाँ पे टू मान लिया, इसको मैं हिंट दूँगा, सॉल्व आपने करना है, कैलकुलेशन आप कर लेना बाद में, ठीक है। तो थ्री एक्स और टू एक्स मान लेते हैं। उसके बाद जब यो, ये जो साइकिलिस्ट है ये क्या करता है, पूरा एक लैप कवर करता है 1.5 मिनट्स में और उसकी स्पीड क्या है, 12 किलोमीटर पर आवर। ठीक है, तो देखो ये जो डिस्टेंस उसने कवर किया होगा एक लैप में, जो उसने डिस्टेंस कवर किया होगा, it should be, it must be equal to perimeter, है ना। वो किसके बराबर होगा, पेरीमीटर के बराबर होगा। और पेरीमीटर क्या होता है, two into L plus B. Perimeter क्या होता है, two into length plus breadth. और डिस्टेंस क्या होता है बेटा, स्पीड इंटू टाइम। तो स्पीड कितनी है जी, 12 किलोमीटर पर आवर। टाइम कितना लगा है हमारे पास, 1.5 मिनट। तो मिनट को आप चाहो तो आवर्स में कन्वर्ट कर सकते हो। तो आवर्स में कन्वर्ट करने के लिए क्या करोगे, डिवाइड बाय 60। तो ये 5 से कैंसिल हो गया, यानी कि 0.3 किलोमीटर, और we can say that 300 metres, 300 metres. ऐसे मैंने इसको सॉल्व करा। देखो ध्यान से समझना कैसे किया है। 1.5 मिनट है ना, इसको आवर्स में कन्वर्ट करने के लिए डिवाइड बाय 60, बारह पंजे साठ हो गया। तो 1.5 ओवर 5 क्या होता है, 0.3। तो 0.3 किलोमीटर क्या होता है, 300 मीटर होता है। तो पेरीमीटर आएगा हमारे पास थ्री, 300 मीटर्स के। अगर यहाँ पे लेंथ और ब्रेड्थ की मैं वैल्यू पुट करता हूँ three x and two x, तो ये क्या बन जाएगा हमारे पास, five x, three x plus two x कितना हो गया, फाइव एक्स, और ये इंटू टू है ना, तो इंटू क्या हो गया यहाँ पे, टू हो गया।
समझ गए ना बात को? तो पांच गुना दो कितना हो गया, दस, जीरो से जीरो कैंसिल, एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी थर्टी, एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी थर्टी। और इस एक्स की वैल्यू को आप यहां पुट करिए तो ये बनेगा नाइनटी, ये बनेगा हमारे पास सिक्सटी। ठीक है, तो एरिया पूछा गया है तो एरिया क्या होता है, length into breadth, ninety into sixty, fifty four hundred centimetre square, sorry metre square, ये रहेगा हमारे पास इसका एरिया। ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन था, समझ आ गया होगा सभी को। इसमें क्या था हमारे पास कि आपको बोला गया था कि एक साइकिलिस्ट है वो पूरी एक बाउंड्री कवर करता है, तो बाउंड्री क्या होगी, पेरीमीटर होगा। तो आप ये कह सकते हैं हम इसको कि जो हमारे पास, अ, ये जो क्वेश्चन है ये mensuration plus time and distance का मिक्स क्वेश्चन है। ठीक है, तो मिक्स क्वेश्चन कह सकते हो आप इसको। तो ऐसे क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिल जाएंगे। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन, टेंथ। इसमें क्या लिखा हुआ है कि the area of a square is three fourth the area of rectangle, कि जो स्क्वायर का एरिया, एक जगह लिखा हुआ है स्क्वायर और एक जगह लिखा हुआ है रेक्टेंगल। जब भी आपको लगे ना कि क्वेश्चन की लेंथ ज्यादा है तो ऐसे लिखना शुरू कर दो कि area of square is three fifth of the area of rectangle. Three fifth का मतलब क्या है कि अगर इसका एरिया थ्री है तो इसका फाइव है। ठीक है, नेक्स्ट देखो जी, अब नेक्स्ट आपको कहा है the length of the rectangle is twenty five centimetre and breadth is ten centimetre less than length. मतलब जो इसकी ब्रेड्थ है, जो लेंथ है सॉरी रेक्टेंगल की, वो ट्वेंटी फाइव है और जो ब्रेड्थ है वो टेन सेंटीमीटर क्या है, कम है लेंथ के। तो टेन सेंटीमीटर का कम होगी तो फिफ्टीन रही होगी। तो एरिया क्या रहेगा बेटा, एरिया इसका रहेगा length into breadth which is equal to three seventy five, which is equal to three seventy five. और ये थ्री सेवेंटी फाइव हम यहां पुट करेंगे तो कितना बनेगा हमारे पास, सात गुना पांच हो गया पैंतीस और पंजू पंजा पच्चीस इंटू सेवेंटी फाइव। तो यहां भी इंटू सेवेंटी फाइव कर दो, स्क्वायर का एरिया कितना निकल के आ जाएगा two twenty five centimetre square या मीटर स्क्वायर जितना भी है। अब आगे आपसे क्या पूछा गया है, what is the side of square, कि स्क्वायर की साइड क्या रही होगी। तो बेटा स्क्वायर का एरिया क्या होता है, साइड का square which is equal to two twenty five. तो साइड की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास, रूट ऑफ टू ट्वेंटी फाइव, और ये किसका स्क्वायर होता है, फिफ्टीन का स्क्वायर। तो fifteen centimetre will be our answer. ठीक है, फिफ्टीन सेंटीमीटर क्या होगा हमारा आंसर होगा। ठीक है, अगर क्वेश्चन अच्छे अच्छे लग रहे हैं तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चे आपकी स्क्रीन के ऊपर है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये भी। इसमें क्या लिखा हुआ है कि what will be the cost of painting a hall whose area is two fifty six meter if the rate of painting per square meter is twenty-two rupees। ठीक है, मुझे क्या करना है, एक हमारे पास एक होल है, मुझे उसको पेंट करना है जिसका एरिया two fifty six square metre है। तो आपसे बोला गया है कि रेट क्या है पेंट करने का, twenty two rupees per square metre. तो बताओ कितना कॉस्ट आएगा। ठीक है, तो बेटा अगर आप ध्यान से देखोगे तो जब भी हम किसी होल को पेंट करते हैं that particular hole should be cuboid, cuboid हो सकता है या फिर हमारे पास क्यूब हो सकता है, है ना, जिसकी लेंथ भी होगी, ब्रेड्थ भी होगी, हाइट भी होगी। और जो पेंट होता है वो दीवारों पे होता है, है ना, इन दीवारों पे पेंट होगा सारा का सारा। तो अगर दीवारों का पेंट निकालना है, है ना, दीवारों का अगर एरिया निकालना है तो हाइट का भी तो पता होना चाहिए बेटा यहाँ पे। लेकिन यहाँ पे हाइट का तो कुछ पता ही नहीं आता, पता ही नहीं है आपको। बस नीचे वाले का एरिया दे दिया 256, आपको नीचे वाले का एरिया दे दिया बस 256 स्क्वायर मीटर। तो अगर आपको हाइट का आइडिया नहीं है या हाइट गिवन नहीं है तो आप पेंटिंग की कॉस्ट नहीं निकाल सकते, क्योंकि सिर्फ फ्लोर पे थोड़ी करना होता है। फ्लोर पे तो फ्लोरिंग होएगी, पेंट थोड़ी होगा। पेंट तो कहाँ होता है? दीवारों पे। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? कांट बी डिटरमाइन। याद रखना, जब भी कभी पेंटिंग की बात करें, कॉस्ट ऑफ पेंटिंग की बात करें, in that particular case height should be given, otherwise answer is can not be determine. Height given होना चाहिए तब निकलेगा, अदरवाइज आंसर रहेगा कांट बी डिटरमाइन। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 12, इसमें क्या कह रहा है वो हमको कि four horses are tethered at four corners of a square field of side 60 meter so that they just cannot reach one another. The area of ungrazed by the horses is. तो ये भी अच्छा क्वेश्चन है, इसके दो तरीके बताऊंगा, ठीक है। एक तो जो कन्वेंशनल मेथड है वो डिस्कस करेंगे इसमें, ठीक है, और दूसरा मैं इसमें आपको शॉर्टकट भी बताऊंगा जो with in I think 10 second आप आंसर को निकाल लोगे, बट उसके लिए थोड़ा सा कन्वेंशनल मेथड सीखना जरूरी है हमारे लिए, ठीक है। तो आपको क्या बोला गया है कि चार हॉर्सेज है, उनको हमने बांधा है चार कॉर्नर्स पे किसी स्क्वायर फील्ड के जिसकी साइड क्या है 60, इस तरीके से कि एक स्क्वायर फील्ड है, उसके चारों कोनों पे हॉर्सेस को बांधा हुआ है और साइड कितनी है हमारे पास 60 है, और बांधा किस तरीके से है, they just can not reach one another. इसका मीनिंग क्या होता है कि बिल्कुल पास से गुजर रहे हैं जी, नेग्लिजिबल डिस्टेंस से गुजर रहे हैं, बिल्कुल एक दूसरे को ऐसे टच करके निकल रहे हैं, है ना। कई बार होता है ना जैसे बिल्कुल टच करके निकलना, वो चीज है नेग्लिजिबल डिस्टेंस, ठीक है। तो देखो बच्चे, ये वाला जो हॉर्स होगा वो ऐसे करेगा मोशन, क्योंकि बांधा हुआ है ना इसको। ऊपर वाला हॉर्स इस तरीके से जाएगा, फिर ये इस तरीके से, and this one is like that, ठीक है। तो ये वाला जो एरिया है this is called ungrazed area, और यही एरिया आपसे पूछा गया है, यही एरिया आपसे पूछा गया है। तो कैसे निकलेगा क्वेश्चन भाई कि देखो अगर मान लो मैं इस स्क्वायर के एरिया से, स्क्वायर के एरिया से अगर मैं माइनस कर देता हूं ये चार, ये वाला एरिया, this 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 और दिस, तो क्या बचेगा पीछे? अनग्रेज्ड एरिया, ठीक है। मुझे क्या करना है, यहाँ पे चार सेक्टर्स को माइनस करना है, स्क्वायर के जो सर्कल के चार सेक्टर बन रहे हैं 90 90 डिग्री के, वो मुझे माइनस करना है। तो एरिया ऑफ सेक्टर क्या होता है बेटा, एरिया ऑफ सेक्टर क्या होता है, Theta upon 360 sixty into pi r square. जब सर्कल हम पढ़ते हैं, सर्कल का एरिया क्या होता है? पाई आर स्क्वायर. लेकिन पार्ट ऑफ सर्कल क्या होगा? जैसे पूरा सर्कल है ना बच्चे, जैसे पूरा सर्कल है तो ये क्या है, कुछ पार्ट है, इसको बोला जाता है सेक्टर। तो इसका एरिया कैसे निकलता है? Theta upon 360। Theta क्या होता है? कि एंगल जो भी यहाँ पे बनेगा विच इज 90 डिग्री। तो ऐसे टोटल चार सेक्टर बन रहे हैं, ऐसे टोटल चार सेक्टर बन रहे हैं, तो चार सेक्टर माइनस करेंगे हम 90 90 डिग्री के into pi r square. R की वैल्यू कितनी है हमारे पास जी? आर रेडियस होता है आर, ठीक है। पूरे अगर थर्टी सिक्सटी है तो आधा कितना हो जाएगा? थर्टी, क्योंकि नेग्लिजिबल सा डिस्टेंस है ना, तो आर की वैल्यू कितनी है? थर्टी स्क्वायर। तो आंसर क्या रहेगा आपका? सिक्सटी का स्क्वायर माइनस, ये तो कैंसिल हो गया आप, आप, आपस में ही, तो twenty two upon seven into nine hundred, ठीक है। तो थर्टी सिक्स हंड्रेड माइनस ये सात, ये एक तीन, तीन पॉइंट एक चार होता है ना, तो लगभग कितना आंसर आ जाएगा? अट्ठाईस सौ के अराउंड आंसर आ जाएगा, अट्ठाईस सौ, साढ़े अट्ठाईस सौ के अराउंड। तो साढ़े अट्ठाईस सौ लिख देते हैं, तो डिफरेंस कितना आ जाएगा हमारे पास? सेवन फिफ्टी का। ऑलमोस्ट हमारा आंसर कितना आ जाएगा? सेवन फिफ्टी। और ऑप्शन में क्या है? सेवन सेवेंटी वन। अप्रोक्सीमेशन में मैंने निकाला है, ठीक है। आप चाहो तो पूरा भी सॉल्व कर सकते हो, अगर पूरा मल्टीप्लाई करके भी देखोगे ना तो three hundred and fourteen into nine करना पड़ेगा आपको, आंसर आपका बिल्कुल इसके पास आसपास आ जाएगा। तो एक तरीका तो ये है। दूसरा तरीका बता देता हूं आपको, जब भी कभी फोर हॉर्सेस की बात हो रही हो या फिर फोर कॉइन्स की बात हो रही हो कि एक साथ रखा उनको, तो इस केसेस में जो अनग्रेज्ड एरिया होता है, इन पर्टिकुलर केसेस में जो अनग्रेज्ड एरिया होता है वो होता है six by seven into r square, six by seven into r square. तो सिक्स बाय सेवन आर की वैल्यू कितनी है? थर्टी। तो ये इस सवाल का जवाब होगा। आप सॉल्व करके देखो, आपका आंसर निकल आएगा। सॉल्व करके देखना, देखो नौ सौ फिफ्टी फोर हंड्रेड होगा, डिवाइड बाय सेवन करोगे तो देखो कितना आ रहा है, seven into seven forty nine, ठीक है, फाइव कैरी, फिर seven into seven forty nine, फिर सेवन इंटू वन, तो सेवन सेवेंटी वन बिल्कुल एग्जैक्ट आंसर आ गया। यहाँ पे भी एग्जैक्ट ही आएगा, मैंने अप्रोक्स करा है। अगर आप भी 314 को अगर 9 से गुणा करके देखते हो, नौ चौका छत्तीस से तीन, नौ एकम नौ तीन बारह, दो एक और नौ तीन सताईस और एक अट्ठाईस, अट्ठाईस सौ छब्बीस बनता है, ठीक है ये। तो अट्ठाईस सौ छब्बीस अगर आप माइनस करोगे इसमें से तो आपका आंसर कितना आएगा? सेवन सेवेंटी फोर, ठीक है। आंसर कितना आ जाएगा बेटा? सेवन सेवेंटी फोर, जो कि बिल्कुल अप्रोक्सीमेट है, जो कि बिल्कुल क्या है? अप्रोक्सीमेट। I hope ये चीज आपको समझ आ गई होगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, आपको क्या बोला गया है? The perimeter of a square and equilateral triangle is equal. अब इक्विलेटरल ट्रायंगल की बात करिए तो इसका आपको पता होना चाहिए, पेरीमीटर होता है जी इक्विलेटरल ट्राइंगल का, इक्विलेटरल ट्राइंगल की बात कर रहा हूँ, थ्री ए, इसका जो एरिया होता है, दो फॉर्मूलाज होते हैं एरिया के, एक तो root three by four into A square, A मतलब साइड, या फिर होता है H square over root three, ये भी इसका एरिया ही होता है, ठीक है। और इसकी जो हाइट होती है वो कैसे निकलती है, root three by two A. तो ये सारे फॉर्मूले मैंने लिखवा दिए हैं आपको इक्विलेटरल ट्राइंगल के। तो अब पढ़ते हैं क्वेश्चन क्या कहता है कि भाई कह रहा है स्क्वायर का एरिया और इक्विलेटरल ट्राइंगल का एरिया क्या है, बराबर है दोनों, ठीक है। आगे आपको क्या बोल दिया, if the diagonal of a square is ten root two. अब यहाँ पे कुछ फॉर्मूलाज और लिखवा देता हूँ। स्क्वायर की बात करें तो इसका जो डायगोनल होता है वो कैसा होता है, रूट टू ए, ठीक है। तो अगर मान लो डायगोनल जो है, diagonal of a square is ten root two, तो साइड कितनी हो जाएगी उसकी, टेन हो जाएगी, ठीक है। तो पेरीमीटर क्या हो जाएगा, फोर्टी। तो स्क्वायर का पेरीमीटर आ गया फोर्टी, फोर ए होता है ना, फोर्टी हो गया, which is equal to the perimeter of equilateral triangle. तो यहाँ से इक्विलेटरल ट्राइंगल की साइड निकल आएगी फोर्टी अपॉन थ्री। ये इक्विलेटरल ट्राइंगल की साइड है जी, फोर्टी रूट थ्री। आपसे क्या बोला गया है, then find the area of equilateral triangle. Area पूछा हुआ है, क्या होता है, root three by two A square, root three by four A square, sorry, ये रहेगा जी आंसर, ये रहेगा इसका आंसर। तो जितना कैंसिल होता है कैंसिल कर सकते हैं हम, फोर हंड्रेड और, और तो नहीं है कुछ यहाँ पे, बाकी ऑप्शन देख लेते हैं। Four hundred root three over nine लिखा हुआ है कहीं पे, पहली ऑप्शन दिख रही है मुझे, ये लिखा हुआ है four hundred root three over nine लिखा हुआ है, तो यही सवाल का क्या होगा, जवाब होगा। I hope ये, ये वाला क्वेश्चन भी आप सभी को अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा, ठीक है, है ना, बिल्कुल सिंपल। अगर आप Mensuration के फॉर्मूले अगर याद कर लेते हो तो आधा काम तो वही कर देंगे, इसमें ज्यादा कंसेप्चुअल क्लैरिटी की क्लैरिटी की जरूरत नहीं होती। फॉर्मूले क्लियर हैं तो क्वेश्चंस भी आपके निकल ही जाएंगे, है ना, स्टेप बाय स्टेप अगर चलते हो तो। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर है, इसमें क्या लिखा हुआ है कि a rectangle whose sides are in ratio six ratio five, ठीक है, एक रेक्टेंगल है जिनकी साइड्स का रेशियो है six ratio five, is formed by bending a circular wire of radius 21 centimetre, ठीक है। हमने क्या किया है, ये कैसे बनी है, एक सर्कुलर वायर है हमारे पास जिसका रेडियस 21 सेंटीमीटर है, उसको बेंड करने से बनी है। तो आपसे क्या बोला गया है कि find the difference between the length and breadth of a rectangle, ठीक है। तो ऐसा क्वेश्चन मैंने आपको लास्ट क्लास में भी कराया था, अगर आपको आइडिया हो तो, इसलिए ये वाला क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूं आपको homework. This question is for homework. तो आपने खुद से इस क्वेश्चन को करना है, अच्छे तरीके से आंसर निकालना है और कमेंट सेक्शन में लिखना है। तो मैं चेक करूंगा कि कमेंट सेक्शन में कितने स्टूडेंट ने आंसर किया है, ठीक है जी। उसके बाद देखो लास्ट में ये वाला क्वेश्चन भी आपको कराया हुआ है, नंबर ऑफ टाइल्स पूछी गई है, तो total area divide by area of each tile. तो ये भी आपने कमेंट सेक्शन में इसका आंसर करना है सबने।
ठीक है? और इसी के साथ हमारे Mensuration 2D और 3D के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस खत्म हो रहे हैं यहाँ पे, ठीक है? लेकिन स्टिल अगर आपको कंसेप्चुअल क्लैरिटी में कोई इशू है तो अब ज़्यादा टाइम नहीं बचा, बच्चे हमारे पास लगभग 40 दिन का टाइम है एग्जाम को, तो आप जल्दी से जल्दी ये कोर्स ले सकते हैं सीसेट का, अगर आप कॉन्फिडेंट नहीं है सीसेट को लेके, क्योंकि इसमें 80 लेक्चर्स होंगे और अगर आप डेली दो लेक्चर्स भी देखते हो तो आपकी बहुत अच्छे तरीके से प्रेपरेशन हो जाएगी, ठीक है। इसका जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप उस पर क्लिक करके इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। तो इंस्टेड ऑफ कि आप डाउट डाउटफुल होके या फिर लैक ऑफ कॉन्फिडेंस की वजह से एग्जाम ना क्रैक कर पाओ, उससे अच्छा है कि आप अपनी हंड्रेड परसेंट तरीके, हंड्रेड परसेंट प्रेपरेशन कर लो, ठीक है। लेकिन अगर आपको पता है कि आपके कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर है, you can easily score 80 to 90 marks in your CSAT paper, then आपने सिर्फ प्रैक्टिस करनी है और मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करने हैं। तो इसी के साथ मैं आज, आज की क्लास समाप्त करता हूं। अगर आपको क्लास पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले चैनल को। मिलते हैं अभी नेक्स्ट क्लास में। Thank you very much.